Hey what's up guys, welcome to the complete web development course, जहां पर हम HTML, CSS और Javascript के कंसेप्ट्स को बिगिनर से लेकर एडवांस लेवल तक पढ़ रहे हैं। ये हमारी Playlist है जिसको जाके आपको Bookmark कर लेना है। इसके अंदर हमारी नंबर वाइज वीडियो चलते जा रही हैं और इसके अंदर हमारी डेली ही वीडियोस आ रही हैं, तो आप जाके चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के अंदर नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लेना सो that कोई भी वीडियो आप लोग मिस ना कर दो। आज हम ये प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं। अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें पढ़ ली हैं उनकी हेल्प से हम ये वाली प्रोजेक्ट हम इजीली बना सकते हैं। तो ये एक Resume Website है जिसको आप लोग शेयर कर सकते हो रिक्रूटर के साथ, अपने LinkedIn के ऊपर शेयर कर सकते हो, अलग अलग जगहों पे आप लोग इस वेबसाइट को डाल सकते हो सो that लोगों को पता चले कि ठीक है आप क्या क्या काम कर रहे हो। तो एक बहुत ही कूल चीज़ है जिसको हम सिर्फ और सिर्फ HTML की हेल्प से बना रहे होंगे। इसको हम स्टाइल भी कर रहे होंगे आने वाली वीडियोस के अंदर जब हम CSS सीख रहे होंगे, इसको हम डिप्लॉय भी कर रहे होंगे फर्दर वीडियोस के अंदर। आज हम देखेंगे कि हम इस चीज़ को कैसे बना सकते हैं। तो हम सबसे पहले आएंगे अपने विजुअल स्टूडियो कोड के अंदर। यहाँ पर हम एक नई फाइल बनाएंगे। तो ये हमारा प्रोजेक्ट चल रहा है माई कूल वेबसाइट। इसी के अंदर मैं राइट क्लिक करके एक नई फाइल बना लूँगा जिसका नाम हम रखेंगे resume dot H T M L. इसके अंदर हम अपना सारा सारा कोड करने वाले हैं। तो कोड करने के लिए सबसे पहले हम दबाएंगे exclamation mark and then hit tab. तो इससे हमें पता है एम एट की हेल्प से अपने आप ही कोड ऑटो कंप्लीट हो जाता है, हमारा बॉयलर प्लेट कोड लिखा आ जाता है। टाइटल के अंदर हम लिख देते हैं माई Resume, या फिर आप अपना नाम लिख सकते हो अनुज Resume. और हम यहाँ पर अब चीज़ें डालने वाले हैं। सबसे पहले हम अपनी फ़ोटो लेकर आएंगे। फ़ोटो कहाँ से लाएंगे, तो आप अपनी कोई भी फ़ोटो लेकर आ सकते हो, यहाँ पर रख सकते हो इमेजेस के अंदर। मैं अपने गिटहब से फ़ोटो लेकर आने वाला हूँ और गिटहब पे आपको मैं एक और चीज़ बताने वाला हूँ कि हमारा ये जो कोर्स है ये हमारे इस गिटहब रेपोजिटरी पर डलते जा रहा है, तो आप पूरा का पूरा कोड यहाँ पर जाके एक्सेस कर सकते हो इजीली, ठीक है। और यहाँ पर ये देख रहे हो एक फ़ोटो, इस फोटो का लिंक मैं यहाँ से अपना कॉपी कर लूँगा। आप कहीं से भी अपनी फोटो लेकर आ सकते हो, इवन अपने Twitter अकाउंट से, अपने Instagram वगैरह से अगर ओपन हो रखा है तो। तो यहाँ कहीं से भी आपको बस अपनी फ़ोटो लेके आनी है, या फिर आप अपनी खुद की डाउनलोड की हुई फ़ोटो को भी यहाँ पर दिखा सकते हो। बस अपने इमेजेस फोल्डर में यहाँ पर अपनी फ़ोटो को लेके आना है, ये तो हमने देखा हुआ है। तो उसको लेके आने के लिए हमें क्या करना है, I M G and then hit tab, और सोर्स के अंदर हम अपना ये लिंक कॉपी कर देंगे जो हमारी फ़ोटो का एवेटार था। ऑल्ट के अंदर हम लिख देते हैं यहाँ पर let's say Anuj Kumar Sharma photo. तो यहाँ से हमें पता चल जाएगा कि ठीक है यहाँ पे अनुज कुमार शर्मा की फ़ोटो है, और इसका साइज़ भी हम चेंज करेंगे, let's say width हो जाएगी इसकी थ्री हंड्रेड। इसको चला के देखते हैं। चलाने के लिए हम क्या करना है, राइट क्लिक करना है, ओपन विद लाइव सर्वर करना है। तो इससे हमारे लाइव सर्वर पे ओपन हो जाएगी। और यहाँ पर आप देख रहे हो ये हमारी गिटहब वाली जो फोटो है यहाँ पर दिख रही है। अब इसके नीचे मुझे अपना नाम लिखना है। तो नाम लिखने के लिए हम आएंगे यहाँ पर कमांड एंटर, कमांड एंटर या फिर कंट्रोल एंटर कुछ भी कर सकते हो। विंडोज़ के अंदर कंट्रोल एंटर होता है, मैक के अंदर कमांड एंटर होता है, जिससे हम नई लाइन पर आ जाएंगे। और यहाँ पर हम अपना नाम लिख सकते हैं। एच वन के अंदर हम अपना नाम लिखेंगे, तो मेरा नाम है अनुज कुमार शर्मा। एंड then इसके नीचे एक पी टैग के अंदर मैं कुछ और चीज़ें लिखना चाहता हूँ अपने बारे में, जैसे कि founder of coding shuttle and ex software engineer. इसके बाद नीचे एक और लाइन लिख देते हैं, I love web development.
तो ये लाइन बेसिकली मेरी बहुत पुरानी लाइन है जो मैं लिखा करता था, हमेशा से लिखते आ रहा हूँ। तो ये देखते हैं कैसा दिख रहा है। तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। मैं चाहता हूँ ये वाली जो लाइन है ये हमें थोड़ी सी टेढ़ी होकर दिखे, इसका मतलब इटैलिसाइज होकर दिखे। तो उसके लिए हमें पता है दो चीज़ें होती हैं। एक तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर ई एम लगा सकते हो या फिर आप आई लगा सकते हो। आप आई लगाओगे जब आपको सिंपली एम्फेसाइज नहीं करना है, ई एम आप तब लगाते हो जब आपको एम्फेसाइज करना होता है, राइट। तो मैं यहाँ पर सिंपली लगा देता हूँ आई, और इस आई को यहाँ से करेंगे कट और यहाँ कर देंगे पेस्ट, ठीक है। तो ये इटैलिसाइज होकर हमें दिखेगा यहाँ पर, ऑलराइट। इसके नीचे आई लव Web Development, यहाँ पर आप चाहो तो इमोजीज वगैरह भी लिखा सकते हो, ठीक है। तो ये लव की जगह आप एक्चुअल लव वाला इमोजी लगा सकते हो। तो इसके लिए आपको करना क्या है, इसको हटाना है। विंडोज़ के अंदर तो सीधा होता है Windows plus dot, right. Windows plus dot करोगे तो आपका इमोजीज वाला कीबोर्ड ओपन हो जाता है। मैक के अंदर होता है आपका control command space, control command space से यहाँ पर ओपन हो जाता है। कई बार ये ओपन नहीं होता है, कई बार काम नहीं करता है। तो हमें क्या करना है, अपने क्रोम पे आना है और यहाँ पे लिखना है हार्ट इमोजी, और ये जो हार्ट इमोजी आ रहा है इसको यहाँ से हम करेंगे कॉपी, ठीक है, सेलेक्ट करके, एंड then यहाँ पर हम इसे पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पर तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, बट डोंट वरी, आपकी वेबसाइट के अंदर ये ठीक से दिखेगा, ऑलराइट। और हम चाहें तो यहाँ पर एक शटल वाला इमोजी भी लगा सकते हैं, ये वाला रॉकेट इमोजी। तो यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। हमें इसे सेव करना नहीं पड़ रहा, हमें यहाँ पर इसे रिलोड करना नहीं पड़ रहा। क्यों नहीं करना पड़ रहा, ये मैंने आपको पिछली वीडियोस में बता दिया काफ़ी बार कि ऑटो सेव हमने ऑन कर रखा है। यहाँ पर आप जाओगे फाइल के अंदर आपको ऑटो सेव ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पर ऑटो सेव ऑन कर रखा है, इसीलिए हमें बार बार सेव नहीं करना पड़ रहा है। एंड then यहाँ पर हमारा लाइव सर्वर ओपन हो रखा है। वो कैसे हुआ है, तो एक्सटेंशंस के अंदर लाइव सर्वर को हमें इंस्टॉल कर लेना है, इस वाले एक्सटेंशन को। उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे मिल जाएगा लाइव सर्वर ओपन करने के लिए, इस पर क्लिक करोगे तो तुरंत आपके ब्राउजर में ये चीज़ ओपन हो जाएगी, सो that आपको रिलोड भी ना करना पड़े। तो आपको सेव भी नहीं करना पड़ेगा एंड देन रिलोड भी नहीं करना पड़ेगा। इसके नीचे वाला कंटेंट लिखते हैं, तो इसके नीचे मुझे चाहिए एक हॉरिजॉन्टल रूल, तो उसके लिए होता है हमारे पास एच आर टैब, और ये एक एम्प्टी टैग होता है जिससे कि नीचे एक लाइन आ जाएगी। तो हमारा ये एक ऊपर वाला सेक्शन हो गया, एक नीचे वाला सेक्शन हो गया। अब नीचे वाले सेक्शन के अंदर मैं अपने बारे में और फर्दर इन्फॉर्मेशन लिखूंगा, जैसे कि मेरे क्या क्या प्रोजेक्ट्स रहे हैं, मेरी क्या क्या एजुकेशन रही है एंड सो ऑन। इसके लिए अपने कोड के अंदर हमें यहाँ पर बता भी देना चाहिए कि हमारा एक सेक्शन खत्म हो गया, तो उसके लिए हम कमेंट्स का यूज़ कर सकते हैं, कमांड स्लैश, और इसके बाद इस कमेंट में लिख सकते हैं कि हेडर एंड्स, और उसके बाद अब यहाँ से हम स्टार्ट कर सकते हैं अगली चीज़ को, विच इज़ आर एजुकेशन. तो उसके लिए मैं लगाऊंगा एच टू और इसके अंदर हम लिख देंगे अपनी एजुकेशन, और इसके नीचे मुझे एक टेबल बनानी है, राइट। तो टेबल बनाने के लिए हमें पता है टेबल, और यहाँ पर मुझे चाहिए तीन रोज़, और हर रो के अंदर मैं चीज़ें बताऊँगा कुछ कुछ। तो पहली रो के अंदर बताऊँगा मैं लेट्स से टी आर, और इस रो के अंदर मुझे चार हेडर्स चाहिए, तो T H multiply by four. तो एक हमारी रो बन गई, इसके अंदर चार हेडर्स हैं। पहली चीज़ होगी हमारी कोर्स, दूसरी होगी हमारी इंस्टीट्यूट, तीसरी चीज़ हो जाएगी हमारा ईयर, एंड देन चौथी चीज़ हो जाएगी हमारा रिजल्ट। तो इसको ज़रा देखते हैं कैसा दिख रहा है ये। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये हमारी एजुकेशन है और ये टेबल हमारी कुछ इस तरीके से दिख रही है। इसमें बॉर्डर्स नहीं आ रहे हैं। बॉर्डर्स लाने तो अगेन हमें पता है कि हम या तो सीधा यूज़ कर सकते हैं CSS की स्टाइलिंग को, लेकिन अभी फिलहाल हम CSS नहीं पढ़ रहे हैं। CSS के थ्रू इसको स्टाइल हम कर रहे होंगे फर्दर बाद में, राइट। लेकिन अभी हम देखने वाले हैं सिंपली ये कैसे काम करेगा। तो बॉर्डर इक्वल्स टू ये कर देंगे तो यहाँ पर हमारी बॉर्डर्स बन के आ गई हैं सारे के सारे एलिमेंट्स पे। तो टेबल रो के अंदर भी आ रही है एंड देन टेबल डेटा और टेबल हेडर्स के अंदर भी हमारी बॉर्डर बन के आ गई है। इसके नीचे मुझे फर्दर दो रोज़ और चाहिए, तो टी आर मल्टीप्लाई बाय दो, इससे दो रोज़ बन जाएंगे और हर रो के अंदर मुझे चाहिए कि चार चार टेबल डेटा हो, तो T D multiply by four enter. तो यहाँ पर देख रहे हो दो रोज़ बन गई हैं और इसके अंदर चार चार टेबल डेटा है। तो सबसे पहले मैं लिखूंगा यहाँ पर B E N I T, institute था N S I T Delhi, year था 2019 एंड देन रिजल्ट था 74.9 परसेंटेज। एंड देन अगला हो गया हमारा ट्वेल्थ ग्रेड, इसके अंदर हमारा इंस्टीट्यूट था आर पी वी वी। इसके बाद इसमें ईयर हो जाएगा 2015 एंड देन सॉरी 2015 नहीं 2014 रहेगा और टेबल डेटा के अंदर हमारा रिजल्ट हो जाएगा 94.4। इसको जरा देखते हैं कैसा दिख रहा है ये। तो यहाँ पर देख लो सारी चीज़ें भर गई हैं हमारी, course, institute, year and result. यहाँ पर अगर हमें ये ट्वेल्थ के बाद वाले टी एच को थोड़ा ऊपर दिखाना है, सुपरस्क्रिप्ट के अंदर दिखाना है, तो ये हमें पता है कैसे दिखता है। सुपरस्क्रिप्ट हमने देखा था टेक्स्ट फॉर्मेटिंग के टाइम पर, तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर आना है और यहाँ पर हम लिखेंगे एस यू पी और इस एस यू पी के अंदर इस टी एच को डाल देंगे, ठीक है। और ये सारे जितने भी स्पेसेस हैं ये सारे हटा देने, क्योंकि ये स्पेसेस आपको वहाँ पे रिफ्लेक्ट होंगे। तो यहाँ पर देखो ट्वेल्थ ग्रेड का टी एच जो है वो ऊपर आ चुका है अपने यहाँ पे। इसके बाद मैं नीचे चाहता हूँ कि इंटर्नशिप वगैरह जो भी की थी वो नीचे दिखाई दें, तो इंटर्नशिप के लिए हम एक अलग हेडर बनाएंगे। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इस सेक्शन को यहाँ पर ऐसे कोलैप्स कर सकते हैं और इसके नीचे हम बनाने लग जाएंगे अपनी एक नई हेडर को, विच इज़ इंटर्नशिप. तो यहाँ पर मैं एक इंटर्नशिप शो करूँगा which is P, let's say better, और इसके नीचे मैं डालना चाहता हूँ क्या पोस्ट थी, which was Android developer intern. और इसके नीचे हम लिखेंगे जो भी हमारे वहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी, जो जो हमने वहाँ पे काम किया था, तो उसके लिए मुझे यूज़ करना चाहिए एक अनऑर्डर्ड लिस्ट का यू एल। इसके अंदर मैं दो लिस्ट आइटम डालना चाहता हूँ, U L multiply by L I multiply by two, जिससे कि एक यू एल के अंदर दो एल आईज आ जाएंगे। तो इनके अंदर मैं लिखूंगा जो जो मैंने वहाँ पे काम किया था। तो उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर lorem, lorem let's say forty. यहाँ पर आप अपना एक्चुअली बताओगे कि आपने क्या काम किया था। एंड देन दूसरी लाइन के अंदर लेट्स से लॉरेम ट्वेंटी, और देखते हैं जरा ये कैसा दिख रहा है। तो यहाँ पर देख रहे हो इंटर्नशिप हमने बता दिया कि ये हमारी इंटर्नशिप थी। यहाँ पर यहाँ पर हम चाहें तो कुछ चीज़ें और चेंज कर सकते हैं, जैसे कि इस चीज़ को हम थोड़ा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, इसको थोड़ा बोल्ड कर सकते हैं, राइट। तो इस वाले चीज़ को, इस वाले पार्ट को हमें थोड़ा बोल्ड करना है, उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पर आना और लिखना है स्ट्रॉन्ग।
और इस स्ट्रॉन्ग को यहाँ से उड़ा के बैटर बटर के आगे ले जाना है। और हम यहाँ पर देखेंगे तो ये थोड़ा अलग दिख रहा है और यहाँ पर पता चल रहा है कि एंड्रॉइड डेवलपमेंट इंटर्न था। इसको हम थोड़ा इटैलिसाइज कर सकते हैं इस वाले पार्ट को, राइट। तो आई और इटैलिसाइज करने के बाद इसको यहाँ ले जाएंगे, ठीक है। तो हमें दिख रहा है कि ठीक है एंड्रॉइड डेवलपर इंटर्न की थी, थोड़ा अलग दिख रहा है पार्ट। तो ये धीरे धीरे करके शेप में आने लग गया, आप देख रहे होगे थोड़ा सा कूल लगने लग गया ये। एक चीज़ हम और कर सकते हैं, इस वाले पार्ट को हम राइट साइड में अलाइन कर सकते हैं। उसके लिए मैंने आपको बताया था कि इमेज को आप लोग फ्लोट कर सकते हो लेफ्ट साइड में, लेकिन उसको अगर आप करोगे ना तो थोड़ा सा इशू हो सकता है। जैसे इस इमेज के अंदर अगर मैं फ्लोट को लेफ्ट कर दूंगा तो स्टाइल फ्लोट लेफ्ट, तो आप देखोगे बहुत सारी चीज़ें आ जाएंगी इसके राइट साइड में। देख रहे हो हमारा ये वाला पार्ट भी आएगा, ये वाला पार्ट भी आएगा। एक्चुअली होता क्या है, जितनी भी जगह बची है इसके बाद वो सारी की सारी आ जाएगी राइट साइड में। हम चाहते हैं सिर्फ ये वाला पार्ट आए राइट साइड में, तो उसके लिए हम डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें यूज़ कर रहे होते हैं। जैसे आप लोग डिव्स वगैरह बनाते हो, फ्लेक्स बॉक्स वगैरह यूज़ करते हो, बट वो सब होता है CSS के अंदर। अगर आप लोगों को सिर्फ HTML का यूज़ करके करना है तो उसके लिए हम टेबल का यूज़ कर सकते हैं। हम चाहते हैं कि हमारी एक टेबल बने जिसके अंदर ये वाली एक रो है, जिस रो के अंदर एक ये वाला कॉलम है, फोटो वाला कॉलम, और एक ये पूरा का पूरा कॉलम है। तो आप देखोगे कैसे आप सिर्फ टेबल की हेल्प से इसको पूरा का पूरा अलाइन कर सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आऊँगा बॉडी के अंदर और यहाँ पर एक टेबल बनाऊँगा और इस टेबल के अंदर मैं एक रो बनाऊँगा जिसके अंदर दो टेबल डेटा होंगे, तो T D multiply by two, और पहले डेटा के अंदर तो ये वाली लाइन आ जाएगी कमांड एक्स, और दूसरे वाले टेबल डेटा के अंदर ये वाली लाइन आ जाएगी, ये पूरा का पूरा पार्ट ही आ जाएगा, ठीक है, कमांड एक्स, और हम इसको यहाँ डाल देंगे। अब यहाँ पर आप देखोगे ये हमारी फोटो यहाँ आ गई और राइट साइड में ये सारी चीज़ें आ गई और आपका नीचे ये वाला पार्ट स्टार्ट हो रहा है। तो एक्चुअली ये पूरा का पूरा एक टेबल ही है और बाय डिफ़ॉल्ट टेबल के अंदर कोई भी बॉर्डर शो नहीं होता। तो यहाँ पर हम देख रहे हो कोई भी बॉर्डर भी शो नहीं हो रहा। अगर हम यहाँ पर बॉर्डर शो कर देंगे तो ये थोड़ा अलग ही दिखने लगेगा, border equals to nothing. And then यहाँ पर देख रहे हो ये हमारी बॉर्डर भी शो हो रही है। इस बॉर्डर को यहाँ से हटा देते हैं क्योंकि ये इतना अच्छा लग नहीं रहा है। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से दिख रहा है, तो थोड़ा और बेटर सा ये लगने लग गया। अब इसके नीचे हम लिखते हैं अपने प्रोजेक्ट्स के बारे में। तो प्रोजेक्ट्स के लिए भी हम सेम सेक्शन बनाएंगे एक प्रोजेक्ट्स, और इसके नीचे एक्चुअली मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे इंटर्नशिप अगर एक थी लेकिन प्रोजेक्ट्स मल्टीपल हो सकते हैं, तो उनके लिए आप यूज़ करोगे अगेन एक अनऑर्डर्ड लिस्ट का। तो यू एल, मैं चाहता हूँ यहाँ पर दो प्रोजेक्ट्स दिखाना, तो U L L I multiply by two, enter, और यहाँ पर हम अपने अलग अलग प्रोजेक्ट्स को दिखा सकते हैं। तो पहली वाली एल आई के अंदर हम अपना पहला प्रोजेक्ट दिखाएंगे which was let's say Ethereum voting. तो इसके लिए मैं करूँगा P, hit tab, Ethereum voting, और इसके बाद मैं इसके बारे में नीचे कुछ बताना चाहूँगा, तो उसके लिए मैं लॉरम यूज़ कर लूँगा अगेन, लॉरम लेट्स से थर्टी।
और एक और प्रोजेक्ट लगा देते हैं यहाँ पर पी टैब के अंदर, और इसके अंदर मैं यूज़ करूँगा अगेन दूसरे प्रोजेक्ट का which was let's say shuffler. ये जो प्रोजेक्ट्स हैं ये एक्चुअली मैंने बना रखे हैं और आपको भी मैं रिकमेंड करूँगा अपने Resume के अंदर वही प्रोजेक्ट्स डालने के लिए जिनके आप लिंक भी डाल सको। लेकिन अभी हम लिंक नहीं डाल रहे हैं, लिंक डालना मैंने एक्चुअली भी आपको बताया नहीं है। लिंक डालना हम सीख रहे होंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, और इसको सुंदर और बनाना भी सीख रहे होंगे हम जब CSS सीख रहे होंगे। तो शफलर के अंदर हम यहाँ पर लिख सकते हैं लॉरेम लेट्स से 40, इसको चला के देखते हैं। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिख रहा है। हम चाहते हैं कि ये इथीरियम वोटिंग जो है वो पी टैग ना रहे, थोड़ा बड़ा दिखे, तो उसके लिए हम यहाँ पर इसको यूज़ कर सकते हैं एक एच थ्री टैग भी, या फिर इसको बोल्ड भी कर सकते हो आप लोग। तो मैं यहाँ पे एच थ्री यूज़ कर लेता हूँ, एच थ्री, यहाँ भी एच थ्री, और सेम नीचे भी एच थ्री लगा देते हैं। अब देखते हैं, ठीक है। तो अब ये थोड़ा बेटर लग रहा है। आप लोग चाहो तो यहाँ पर और फर्दर लिस्ट आइटम बना सकते हो। जैसे सपोज करो इथीरियम वोटिंग के अंदर आप चाहते हो दो चीज़ें मेंशन करना, तो उसके लिए अगेन हमें कुछ नहीं करना, यहाँ पर बस नेस्टिंग कर देनी है, राइट। तो हम यहाँ पर जाके एक और अनऑर्डर्ड लिस्ट बना सकते हैं विच इज़ लाइक दिस. तो हम यहाँ पे बनाएंगे यू एल और L I multiply by let's say two. तो अब इस वाली लिस्ट के अंदर हम डाल देंगे इस वाली चीज़ को, और इस वाली लिस्ट के अंदर हम दूसरा एक लॉरम इसमें डाल सकते हैं पी, और यहाँ पर हम लिख सकते हैं लेट्स से लॉरम 20। तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा, देख रहे हो इथीरियम वोटिंग के अंदर हमने ये ये चीज़ें की थी। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं अपनी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, जिससे हमें ये कनेक्ट भी कर सकें। तो कनेक्ट विद मी के लिए हम एक नया सेक्शन बनाएंगे, तो उसके लिए एक नई हॉरिजॉन्टल रूल बनाएंगे। ऑलराइट, तो हॉरिजॉन्टल रूल, और यहाँ पर हम मेंशन कर सकते हैं कि ये वाला पार्ट भी एंड हो गया, तो मेन सेक्शन एंड्स, और इसके नीचे हम डाल सकते हैं अपना नया section H two, let's say connect with me, और इसके नीचे हम अपनी इन्फॉर्मेशन डाल सकते हैं, ईमेल, और अपना गिटहब लिंक भी डाल सकते हैं हम अपना, ठीक है। तो आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पे हमारा कनेक्ट विद मी वाला सेक्शन भी बन चुका है। तो इस तरीके से हमने अपना Resume वाली वेबसाइट यहाँ पर बना ली है। आप लोग चाहो तो इसको अपने LinkedIn के ऊपर शेयर कर सकते हो, जिससे कि recruiters को भी दिखे कि अच्छा आप लोग क्या क्या काम कर रहे हो, और उनको पता चले कि हाँ वेब डेवलपमेंट भी आती है इसको। इसको जब हम और सुंदर कर रहे होंगे तो ये और ज़्यादा ब्यूटीफुली दिख रहा होगा। इसको जब हम डिप्लॉय कर रहे होंगे सो दैट आप लोग, अ, वो लिंक भी डाल सको। अभी अगर आप ये लिंक किसी को भेजोगे तो वो लिंक चलेगा नहीं उसके लैपटॉप में, तो हम इसको यहाँ पर डिप्लॉय करने के लिए एक लिंक भी डाल रहे होंगे, तो डिप्लॉयमेंट वगैरह भी सीख रहे होंगे हम आने वाली वीडियोस के अंदर। और अगली वीडियो हम देख रहे होंगे किस तरीके से आप लोग यहाँ पर लिंक्स लगा सकते हो। तो जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो सीधा मेल खुल जाएगा, जब यहाँ पर क्लिक करोगे तो सीधा ये वाली वेबसाइट खुल जाएगी। इसके अलावा आप लोग अपने प्रोजेक्ट्स के भी लिंक यहाँ पर डाल सकते हो, तो वो सब देख रहे होंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर।